हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं जोश जुनून में। दोस्तों, अगर आपकी धान भी इस तरह से जल गई है दवाई डालने के कारण, तो दोस्तों उसके लिए आपको क्या करना होगा कि इसमें आप किस चीज़ का स्प्रे करें, कैसा डोज दे, क्या चीज़ डालें कि जिससे आपकी धान एकदम हरी भरी हो जाए, बड़ी हो जाए, जिससे आपको अच्छा उत्पादन मिल सके। दोस्तों तो आपको कुछ नहीं करना होगा, इस प्रकार से आपको दिख रही होंगी कि ये ऐसा लग रहा होगा कि ये रोग है या हमारी धान जल चुकी है दोस्तों। तो इसमें आपको ऐसा क्या चीज़ डालना है दोस्तों, तो आपको करना क्या होगा कि इसमें ज़्यादा कुछ नहीं दोस्तों, आपको करना ये होगा कि कम से कम एक पंप में पाँच शैम्पू ले, शैम्पू को मिलाए और उसमें दोस्तों एक किलो जिंक ले और दो किलो यूरिया ले और एक किलो सल्फ़र ले दोस्तों। इन चीज़, तीनों चीज़ों को मिलाकर दोस्तों आपको स्प्रे करना है। लेकिन हाँ, शैम्पू डालना नहीं भूले दोस्तों। शैम्पू से क्या होगा कि दोस्तों जो यह पत्ती है यह प्रकाश संश्लेषण की क्रिया नहीं कर पा रही, क्योंकि दोस्तों इनमें जो छोटे छोटे रंध्र होते हैं वह रंध्र बंद हो चुके दोस्तों, यह पूरी तरह से सूख चुकी है। तो दोस्तों शैम्पू क्या करेगी, इनको पहले अच्छे से साफ़ करेगी दोस्तों। जैसे हमारे बालों में हम शैम्पू लगाते हैं दोस्तों, तो क्या होता है कि हमारे बाल पूरे मुलायम हो जाते हैं दोस्तों। तो उसी प्रकार से दोस्तों शैम्पू ऐसा काम करेगी कि ये इनमें जो छोटे छोटे रंध्र होते हैं, आपने पढ़ा होगा कि प्रकाश संश्लेषण क्रिया पत्तियों के कारण होती है दोस्तों। तो इनमें पत्ती पूरी इस तरह से जल चुकी है दोस्तों। अब शैम्पू इसमें क्या काम करेगी कि शैम्पू इनके जो छेद छिद्र है उनको खोल देगी, बाल पूरे मुलायम हो जाएँगी, पौधा पूरा सॉफ्ट हो जाएगा, जिसके कारण दोस्तों यह प्रकाश संश्लेषण क्रिया कर पाएगा और हमारी जो खाद वगैरह हम दे रहे हैं उसका सही तरीके से दोस्तों असर हो पाएगा। तो आपको बस कुछ नहीं करना होगा कि जिंक ले, यूरिया ले और सल्फ़र ले, इन तीनों चीज़ों को मिलाकर दोस्तों आपको स्प्रे करना होगा। अगर आपके पास इन तीनों चीज़ों की व्यवस्था नहीं है तो आप मार्केट से जाकर ख़रीद के लाइएगा। और ज़्यादा नहीं तो दोस्तों सिर्फ एक किलो जिंक, एक किलो सल्फ़र और दो किलो यूरिया का स्प्रे करना है आपको, और आपकी धान एकदम पूरी हरी भरी हो जाएगी दोस्तों। इस तरह से आप भी कहेंगे, लेकिन दोस्तों हाँ, पाँच शैम्पू डालना ना भूलें, इसमें आपको पाँच शैम्पू डालना ही होगा दोस्तों। दोस्तों अगर मेरे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लग रही होंगी तो वीडियो पे नए हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, और चैनल पे नए हो तो चैनल सब्सक्राइब करना, और ऐसी ही जानकारी जानने के लिए, खेती बाड़ी संबंधित जानकारी जानने के लिए दोस्तों हमारे चैनल से जुड़े रहिएगा। हमने खरपतवार के बारे में भी आपको बहुत अच्छी सारी दवाई बताई हुई थी, ठीक है दोस्तों। अगर आपकी धान जल रही है तो आप इसमें इस तरह का यूज़ कर सकते हैं। और हाँ दोस्तों, अधिक ज़्यादा ही डल जल चुकी है दोस्तों कि एकदम पूरी छोटी है कि दोस्तों धान आपके ऊपर आ ही नहीं रही है, बहुत अधिक मात्रा में, मतलब एकदम कम जल के छोटी हो चुकी है दोस्तों। तो आपको क्या करना होगा कि आपको क्या करना होगा कि इस तरह के पौधे हैं तो दोस्तों आपको करना होगा कि इसमें आपको एक चीज़ और मिलाना होगा, वह है दोस्तों हमारा वह चीज़ है हमारे दोस्तों glucose, जिसे हम देते हैं, जिसमें दोस्तों सुक्रोज़ की मात्रा होती है। और दोस्तों glucose वह काम करता है कि जले हुए पौधों में जान ला देता है दोस्तों। तो आपको क्या करना होगा, मार्केट से glucose लेना है और glucose को दोस्तों सिर्फ एक जो पाँच लीटर वाला मतलब पाँच पच्चीस रुपये वाली पाउच आती है दोस्तों, तो उसको क्या करना होगा कि उसको दो भाग में डालना, मतलब एक पाउच को दो पंप में डालना है दोस्तों, जिससे आपकी धान एकदम बढ़िया हो जाएगी, हरी भरी हो जाएगी दोस्तों। ये जली हुई धान ऐसा लगता है कि दोस्तों ये मर चुकी है, मतलब मरते हुए पौधों में जान डाल देंगे दोस्तों, है ना। ठीक है दोस्तों, इतना ही काफ़ी है, धन्यवाद।